हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे channel Ratan Jyoti yogesh में स्वागत है। मैं Ratan Jyoti, आज का ये मॉर्निंग का रूटीन है और सर्दियों का टाइम आ गया है तो रूटीन भी थोड़ा चेंज हो गया है। और सुबह उठ के मैंने ब्रश किया है और यहाँ मैं ब्रश कर रही थी क्योंकि ब्रश करना बहुत ज़रूरी है, आप सभी को ये तो पता ही है। तो थोड़ा मेरे दांत में भी हल्का सा दर्द हो रहा था। अगर आपके पास इसका कोई इलाज है तो प्लीज़ मुझे बताएँ कि क्या करूँ। और हल्का सा दांत में खून भी आ रहा है तो ब्रश करने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी और मैंने ये ब्रश कर लिया है और अपना फेस वॉश भी कर कर लिया है, जैसा कि आप देख ही पा रहे हो। और गाल से थोड़ा हाथ लगाने में भी इतनी दिक्कत हो रही थी तो फेस धुलने में भी थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी, पर कोई नहीं, मैंने फेस साफ़ कर लिया है, अच्छे तरीके से फेस साफ़ किया था। और सुबह सुबह बस काम की पड़ती है, पर ब्रश ज़रूरी है। और ब्रश करने के बाद मैंने फेस धुलने के बाद ये पोंछ लिया था। और सुबह का रूटीन भी चेंज हो चुका है। पहले फेस पर मैं ओनली एलोवेरा जेल लगाती थी, अब ये मैं जॉनसन बेबी क्रीम होती है वो लगाती हूँ। ये लगाने में बहुत सॉफ्ट होती है तो मुझे यही लगाना बहुत पसंद है। और अब मैं जेल नहीं लगाती सर्दियों में, हाँ रात को लगाती हूँ, सुबह नहीं लगाती। और उसके बाद मैंने सारा घर का झाड़ू किया। वैसे झाड़ू को झाड़ने के लिए कुछ नहीं था, बस दो तीन पॉलीथीन पड़ी हुई थी, पर सुबह झाड़ू लगाना ज़रूरी होता है, इसलिए मैंने झाड़ू लगाया है। जैसा कि आप देख ही पा रहे हो वीडियो में, कूड़ा नहीं है, बस दो पॉलीथीन है, हल्का सा रेता है। और झाड़ू लग गया था और मैं थोड़ी स्पीड बढ़ा दी है। स्पीड इसलिए बढ़ाई है क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो रही थी। मैंने थोड़ा सा स्पीड बढ़ा दिया है क्योंकि आप देख ही पा रहे हो, क्योंकि अगर मैं स्पीड नहीं बढ़ाती वीडियो बहुत लंबी हो जाती, तो मैंने थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दी है। और वीडियो में आगे से बढ़ने से पहले प्लीज़ अगर आप अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए। और लाइक करना ना भूलें। और अब मैं किचन में आ गई हूँ अपने और ये मैंने मटर आलू की सब्ज़ी बनाना है मुझे आज तो मैं ये लहसुन छील रही हूँ। मैं पैसे तो मैं लहसुन छील के रख देती हूँ, पर ख़त्म हो गया है। देखिए टाइम हो चुका है कितना छः बजने में अभी टाइम है। तो ये मैंने लहसुन और अदरक को अच्छी की, अच्छी तरीके से कूट लिया है, क्योंकि अगर आप कूट के सब्ज़ी में डालती हो तो टेस्ट चेंज हो जाता है और मैं मटर आलू में थोड़ा कूट के डालती हूँ। और आप भी ट्राई करके ज़रूर देखें, इसका टेस्ट चेंज हो जाता है। ये मैंने मटर आलू लिए हैं, उन्हें मिक्स कर दिया है और इन्हें पहले ही धुल लिया था मैंने अच्छी तरीके से। उसके बाद गैस पर कुकर चढ़ा दिया है, हल्का सा पानी था तो वो निकाल दिया है और इसे थोड़ा गर्म होने देंगे। देखिए अब कुकर में धुआँ भी आने लगा है। उसके बाद ये मैंने इसमें ऑयल डाला है, एक बड़ा चमचा डाला है। देख ही पा रहे हो मैंने ऑयल कितना लिया है और इसे गर्म होने के लिए छोड़ दिया है, क्योंकि अगर तेल थोड़ा भी कच्चा रह जाता है तो सरसों के तेल में महक आने लग जाती है। उसके बाद मैंने तेज़पत्ता और जीरा डाला है और इसे हल्का सा भुनना है, ज़्यादा नहीं भुनना है। देखिए उसमें भी धुआँ आने लगा है। उसके बाद ये लहसुन और प्याज, सॉरी लहसुन और अदरक को जो कूटा था उसे डाल दिया है और इसे हल्का सा फ्राई करेंगे, बस ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। हल्का सा फ्राई हो गया है, इसमें प्याज और हरी मिर्च डालनी है हमें। तो पहले प्याज डाली है, उसके बाद हरी मिर्ची और इन्हें भी हम फ्राई कर लेंगे और इन्हें हल्का ब्राउन तक भुनना है हमें। देखिए हल्का ब्राउन भी हो गया है। अब इसमें हमने टमाटर डाले हैं और इन्हें भी फ्राई कर लेंगे हल्का सा। और इसके बाद हमें सूखा मसाला डालना है, ये धनिया, हल्दी हल्दी मैं थोड़ा कम ही यूज करती हूँ, लाल मिर्च, और इसे अच्छी तरीके से चला देंगे जिससे कि मसाला जले ना। और उसके बाद हमें नमक डालना है, नमक मैंने नमक भी डाल दिया है और इसे भी अच्छे तरीके से चला दूँगी। और ये मसाला जल सकता है इसलिए थोड़ा सा पानी डाल दिया है। उसके बाद इसे चलाएंगे और इसे जब तक पकाना है जब तक कि टमाटर अच्छे तरीके से मेल्ट ना हो जाए। देखिए मसाला भी मेल्ट हो चुका है अच्छी तरीके से, टमाटर भी गल चुके हैं, आप देख ही पा रहे हो। अब टमाटर की थोड़ी चटनी टाइप की बन गई है, टुकड़े नहीं दिख रहे हैं। बस इसका थोड़ा ऑयल छोड़ दे, ऑयल भी छोड़ चुका है वो। इसमें अब मैं टमाटर डाल दे रही हूँ, सॉरी मटर आलू डाल दिए हैं जो कि मैंने पहले ही काट के रखे थे और उन्हें अच्छी तरीके से मसाले में मिक्स कर देना है। हम पानी डालेंगे जो कि आप देख ही पा रहे हो और इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे। थोड़ा पानी मुझे कम लग रहा है तो इसमें हम दोबारा थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। बस पानी हमें इतना रखना है कि ये पक जाए।
और ये मैंने एक साइड में थोड़ा गर्म पानी करने रख दिया है क्योंकि सर्दियों का टाइम है तो आटा ठंडे पानी से लगा देंगे तो आटा अच्छी तरीके से नहीं गुथता है और गर्म पानी से अच्छी तरीके से गुथ जाता है तो उठता नहीं है। और अब मैं आटा लगा लेती हूँ और उधर सब्ज़ी बन रही है अभी। इसमें मुझे कुकर में कम से कम तीन चार सीटियाँ लगानी है तो जब तक मैंने सोचा आटा लगा लूँ तो ये आटा लगा रही हूँ मैं। और आटा लगाने में ही मैंने नमक डाल लिया है। और ये आटा मेरा लग के तैयार हो चुका है और इसे थोड़ा कवर करके दस मिनट के लिए रख दूँगी और सब्ज़ी भी पक गई है। तो अब इसे उतार के इसे चला दूँगी और आलू भी हो चुके हैं, चेक कर लिया है मैंने। थोड़ा सा इस चमचे से ही इसे मेल्ट कर दूँगी। उसके बाद मैंने इसमें धनिया डाला है। धनिया मैंने पहले ही धुल लिया था और डायरेक्ट मैं इसी में काट देती हूँ, क्योंकि साफ़ करके धुल के रख दिया था, बस काटना रह गया था तो मैं इसमें डायरेक्ट काट दिया है। और इसमें थोड़ा सा गरम मसाला वो भी डाल दिया है और इसे अच्छे तरीके से चला देंगे। और देख ही पा रहे हो इसमें कैसे भाप निकल रही है, क्योंकि बहुत गर्म है। अब ये मैं पराठे बना लेती हूँ, क्योंकि सुबह नाश्ते में पराठे खाना पसंद करते हैं तो मैं पराठे बना रही हूँ। और ये सादा पराठे हैं, इसमें इसके अंदर कुछ भी नहीं भरा है, बस परतों वाले पराठे हैं। और ये मैं कैसे बनाती हूँ, जो मैं पहले ही इसकी रेसिपी आपको अपनी वीडियो में दे चुकी हूँ। अगर आपको ये देखना है तो आप मेरी वीडियो में जाके देख सकते हो। और नाश्ता बन चुका है और खा भी लिया है। उसके बाद ये सारे बर्तन साफ़ करने हैं तो मैं सारे बर्तन पहले धुल लेती हूँ। धुलना ज़रूरी है और सारे बर्तन धुल धुल के मैं एक साइड में रख लूँगी। उसके बाद मुझे इन्हें साफ़ करना है। और ये मेरी बेटी आ गई है, पता नहीं क्या मांग रही थी, मुझे तो याद भी नहीं है, कुछ मांग रही थी। और सारे बर्तन लगभग धुल चुके हैं और इन्हें मुझे साबुन से ही साफ़ करना है। मैं साबुन का ही यूज़ करती हूँ, तो मैं साबुन से इन बर्तनों को सारा मांज लूँगी। जैसा कि आप भी देख ही पा रहे हो, मैंने थोड़ी स्पीड बढ़ा दी है, मैंने आपसे पहले ही बोला था। और ये बेटा भी आ गया है, शायद ये नमकीन लेने आया है, सुबह का टाइम है, चाय के साथ नमकीन खाता है। और मैं अब सारे बर्तन साफ़ कर लेती हूँ। और बाबू चला गया है, बच्चे को मनाना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि सर्दी का टाइम है और बच्चे बाहर आते तो बीमार होने का डर रहता है। तो मैं कोशिश करती हूँ बच्चे बिस्तर से नहा नहीं निकलें तो ज़्यादा ही अच्छा है। हाँ, मुझे पहले सर्दी तो नहीं लगी थी जगी जब, पर बाद में सर्दी लगी तो मैंने स्वेटर डाल लिया है। ये बर्तन भी लगभग सारे साफ़ हो चुके हैं, बस इन्हें मुझे धुलना है।
और पानी में हाथ डालना बहुत ही गंदा लगता है सर्दियों में, जैसा सभी को मुझे क्या, और पानी गर्म हो तो बहुत मज़े आते हैं। और ये मेरी बेटी ऊधम कर रही थी, मस्ती कर रही थी कैमरे को चलता हुआ देख के। तो कभी हाथ कभी कुछ बीच में लेके आ रही थी और डांटो तो बच्चे रोने लग जाते हैं, इसलिए डांटना भी बेकार है। और मैंने उधर साफ़ कर लिया था। अभी धुल के बर्तन सारे स्लिप पर ही रखने हैं तो मैंने बर्तन धुल धुल के स्लिप पर रख दिए थे और सारे बर्तन मैंने यहीं पर रख लिए थे। उसके बाद ये मैं सामने जो फट्टा है वहाँ लगा दूँगी सारे बर्तन। और इसलिए यहाँ मैंने इसलिए रखे हैं क्योंकि इनका सारा पानी निकल जाए। और जो छोटे छोटे बर्तन हैं बस वही रखती हूँ मैं सामने फट्टे पर, गिलास कटोरी या छोटा पतीला वही रखती हूँ और एक्स्ट्रा कुछ नहीं रखती। मुझे डर लगता है कहीं ये फट्टा टूट ना जाए, इसलिए छोटे बर्तन या मिक्सी रखती हूँ। पर इस टाइम तो मैंने मिक्सी भी हटा रखी है। लगभग मेरे सारे बर्तन साफ़ हो चुके हैं, बस जो बड़ा कुकर और बड़ा एक और बर्तन तवा वही रह गए हैं। तो मैंने कुकर को भी अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है। कुकर के लिए मुझे स्टील वाली जूना का यूज़ करना होता है, तो इसमें थोड़ी सी सब्ज़ी लग जाती है ना, तो कॉर्नर भी साफ़ करने होते हैं कुकर के, तो अच्छे तरीके से कुकर भी साफ़ कर लिया है। और उसे मैं सामने फट्टे पर नहीं रखती हूँ, क्योंकि जहाँ मेरी कढ़ाई टंगी हुई है उसी तरह इसे भी टांग देती हूँ। जैसा कि आप देख ही पा रहे हो मैंने कुकर को टांग दिया है। और ये कटोरदान है, इसे भी अच्छे तरीके से साफ़ कर लेती हूँ और इसे भी वहीं रख दूँ, रख दूँगी, पानी निकल जाए, पर कटोरदान है ना, उससे हाथ कटने का डर रहता है। और इस तवे को ईंट से साफ़ करना है, तो मैंने ईंट इस पर घिस घिस के साफ़ कर रही हूँ। अगर इसे ढंग से साफ़ ना करो तो रोटी चिपकती है, तो मैंने इसे भी साफ़ कर लिया है और उसे नीचे रख दूँगी, जो देखिए मैंने रख दिया है। और मेरे सारे बर्तन साफ़ हो गए हैं। अब इन सभी को मैंने जैसे बताया था कि फट्टे पर लगा दूँगी, तो मैं फट्टे पर लगा रही हूँ। और मैं बर्तन फैला के नहीं रखती, बर्तनों में बर्तन फंसा के रखती हूँ, तो मैं वैसे ही फंसा फंसा के रख रही हूँ सारे बर्तन, मैं फैला नहीं रही हूँ। और सारे बर्तन लग चुके हैं। अब मैं थोड़ा इस किचन को पोंछा लेके पोंछा लगा देती हूँ। ये मैं पानी लेके आई हूँ। और किचन में मुझे दो पोंछे यूज करने होते हैं, एक स्लैब के ऊपर एक नीचे। तो पहले मैं ऊपर वाला जो कि स्लैब पर यूज करती हूँ वो वाला ही कपड़ा लेके आई हूँ, उसे ही यूज कर रही हूँ। और सारा मैंने पोंछ दिया है।
और पर मुझे दोबारा पहुँचना है तो दोबारा पहुँच देती हूँ। और उसके बाद मैं ऐसे ही नीचे वाला दूसरा पोछा लेके ये नीचे वाला पहुँचूँगी। और एक पोछा तो मैंने हटा दिया है, अभी दूसरा वाला लेके अब नीचे की स्लिप भी साफ़ कर लूँगी। सॉरी, फर्श साफ़ करना है तो फर्श साफ़ कर लूँगी। आप देख ही पा रहे हो मेरी किचन कितनी साफ़ दिख रही है। मैं ज़्यादा ताम जाम नहीं रखती किचन के अंदर, ना मैं किचन में क्या कहीं भी नहीं रखती ज़्यादा ताम झाम। बस जो ज़रूरत की चीज़ें हैं बस वही रखती हूँ। किचन साफ़ हो चुकी है और अंदर वाला कमरा भी साफ़ हो गया है। अब मैं इसे भी साफ़ कर लेती हूँ बरामदे को। आप देख ही पा रहे हो मेरी के कमरा अंदर से कितना साफ़ दिख रहा है। ऐसे ही मुझे ये सारा साफ़ करना है, ये मैं सारा ही साफ़ कर लेती हूँ। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे बताएं। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मेरी नई नई वीडियो आपको मिल जाएंगी। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।